आईए भक्ति जनों अब सुनते हैं शनिवार व्रत की विधी एवं कथा इस दिन शनी की पूजा होती है काला तिल, काला वस्त्र, तेल, उड़द शनी को बहुत प्रिय है इसी लिए इनके द्वारा शनी की पूजा होती है शनी की दशा को दूर करने के लिए ये व्रत किया जाता है शनी स्तोत्र का पाठ भी विशेश लाबदायक सिद्ध होता है कथा एक समय सूर्य, चंद्रमा, मंगल, भुध, ब्रहस्पती, शुक्र, शनी, राहु और केतु इन ग्रहों में आपस में जगड़ा हो गया कि हम सब में सबसे बड़ा कौन है, सब अपने अपने को बड़ा कहते थे जब आपस में कोई निश्चय न हो सका, तो सब के सब आपस में जगड़ते हुए इंद्र के पास गए और कहने लगे कि आप सब देवताओं के राजा हो इसलिए हमारा न्याय करके बतलाओं कि हम नव ग्रहों में सबसे बड़ा कौन है राजा इंद्र इनका प्रश्न सुनकर घबरा गए और कहने लगे कि मुझ में ये सामर्थ नहीं है जो किसी को बड़ा या छोटा बतलाओं मैं अपने मुख से कुछ नहीं कह सकता हाँ एक उपाय हो सकता है इस समय प्रिथ्वी पर राजा विक्रमादित्य दूसरों के दुख का निवारन करने वाला है इसलिए तुम सब मिलकर उनी के पास जाओ वही तुम्हारे दुखों का निवारन करेंगे ऐसा वचन सुनकर सभी ग्रह देपता चलकर भूलोग में राजा विक्रमादित्य की सभा में जाकर उपस्थित हुए और अपना प्रश्न राजा के सामने रखा राजा उनकी बात सुनकर बड़ी चिंता में पड़ गए कि मैं अपने मुख से किसको बड़ा और किसको छोटा बतलाओं जिसको छोटा बतलाओंगा वही क्रोध करेगा परन्तु उनका जगडा निप्टाने के लिए एक उपाय सोचा कि सोना, चांदी, कासा, पीतल, शीशा, रांगा, जस्ता, अभ्रग और लोहा नवोधातों के नौ आसन बनबाए अब आसनों को क्रम से जैसे सोना सबसे पहले और लोहा सबसे पीछे बिछाए गए इसके पश्चात, राजा ने सब ग्रहों से कहा कि आप सब अपने अपने सिंघासनों पर बैठिये जिसका आसन सबसे आगे है, वह सबसे बड़े और जिसका आसन सबसे पीछे है, वह सबसे छोटा जानिये क्यूंकि लोहा सबसे पीछे था और वहें शनिदेव का आसन था इसलिए शनिदेव ने समझ लिया कि राजा ने मुझको सबसे छोटा बना दिया है इस पर शनी को बड़ा क्रोधाया और कहा कि राजा तु मेरे पराक्रम को नहीं जानता सूर्य एक राशी पर एक महिना, चंद्रमा सवा दो महिना दो दिन, मंगल तेर महिना, प्रहस्पती तेरा महिने, पुद्ध और शुक्र एक महिने परंतु मैं एक राशी पर धाई, अत्वा साड़े साथ साल तक रहता हूं बड़े बड़े देताओं को भी मैंने भीशन दुख दिया है राजन सुनो राम जी को साड़े साती आई और बनवास हो गया और रावण पर आई तो रावण जी ने लक्षमन की सीना लेकर लंका पर चड़ाई कर दी रावण के कुल का नाश कर दिया हे राजा अब तुम साबधान रहना राजा कहने लगा जो कुछ भाग्य में होगा देखा जाएगा उसके बाद अन्य ग्रहतो प्रसन्नता के साथ चले गए परंतु शनिदेव बड़े क्रोध के साथ महा से सिधारे कुछ काल व्यतीत हो जाने पर जब राजा को साड़े साथी की दशा आई तो शनिदेव घोडों के सौधागर बनकर अनेक सुंदर घोडों के सहित राजा की राजधानी में आए जब राजा ने सौधागर के आने की खबर सुनी तो अश्वपाल को अच्छे अच्छे घोड़े खरीदने की आग्या दी अश्वपाल ऐसी अच्छी नसल के घोड़े देखकर और उनका मूल्य सुनकर चकित हो गया और तुरंथ ही राजा को खबर दी राजा उन घोडों को देखकर एक अच्छा सा घोड़ा चुनकर सवारी के लिए चड़ा राजा घोड़ी की पीट पर चड़ते ही घोड़ा जोर से भागा घोड़ा बहुत दूर एक बड़े जंगल में जाकर राजा को छोड़कर अंतरध्यान हो गया इसके बाद राजा अकेला जंगल में भटकता फिरता रहा बहुत देर के पस्चात राजा ने भूग और प्यास से दुखी होकर भटकते भटकते एक गवाले को देखा गवाले ने राजा को प्यास से व्याकुल देखकर पानी पे लाया राजा की उंगली में एक अंगूठी थी उसे निकाल कर प्रसन्नता के साथ ग्वाले को दे दी और शहर की ओर चल पड़ा राजा शहर में पहुँचकर एक सेट की दुकान पर जाकर बैठ गया और अपने आपको उज्जेन करहने वाला तथा अपना नाम वीका बतलाया सेट ने उसको कुलीन मनुष्य समझ कर जल आदी पिलाया भागयवश उस दिन सेट की दुकान पर बिक्री अधिक हुई थी तब सेट उसको भागयवान पुरुष समझ कर भोजन कराने के लिए अपने साथ ले गया भोजन करते समय राजा ने आश्चरी के बाद देखी कि खूटी पर हार लटक रहा है और वे खूटी उस हार को निगल रही है भोजन के पश्षाद कमरे में आने पर जब सेट को कमरे में हार न मिला तो सब ने यही निश्चे किया कि सिवाए वीका के और कोई इस कमरे में नहीं आया अतहां अवश्य ही उसी ने हार चोरी किया है परंतु वीका ने हार लेने से मना कर दिया इस पर पांच सत आदमी इखटे होकर उसको फौजदार के पास ले गए फौजदार ने उसको राजा के सामने उपस्तित कर दिया और कहा कि ये आदमी तो भला प्रतीत होता है चोर मालुम नहीं होता परंतु सेठ का कहना है कि इसके सिवाए और कोई घर में आया ही नहीं अवश्य ही इसी ने चोरी की है थब राजा ने आग्या दी कि इसके हाथ पैर काट कर चोरंगिया किया जाए राजा की आग्या का तुरंत पालन किया गया और वीका के हाथ पैर काट दिये गए इस प्रकार कुछ काल व्यतीत होने पर एक तेली उसको अपने घर ले आया और कोहलू पर उसको बैठा दिया वीका उस पर बैठा हुआ जवान से बैल हाकता रहा शनी की दशा समाप्त हो गई और एक रात को वर्शा रितु के समय वे मलहार राग गाने लगा उसका गाना सुनकर उस शहर के राजा की कन्या उस राग पर मोहित हो गई और दासी को खबर लाने भीजा कि शहर में कौन गा रहा है दासी सारे शहर में फिरती फिरती क्या देखती है कि तेली के घर में चौरंगिया राग गा रहा है दासी ने महल में आकर राजकुमारी को सब वृतांत सुना दिया बस उसी शन राजकुमारी ने अपने मन में ये प्रण कर लिया कि चाहे कुछ हो मैंने इस चौरंगिया के साथ विवाह करना है प्राताकाल होते ही जब दासी ने राजकुमारी को जगाना चाहा तो राजकुमारी अंशन व्रत लेकर पड़ी रही तब दासी ने राणी के पास जाकर राजकुमारी के न उठने का व्रतांत कहा राणी ने तुरंथी बहां आकर राजकुमारी को जगाया और उसके दुख का कारण पुछा तो राजकुमारी ने कहा कि माता जी मैंने यह प्रण कर लिया है कि तेली के घर में जो चौरंगिया है उसी के साथ विवाह करूंगी माता ने कहा पगली यह क्या बात कह रही है तुझको किसी देश के राजा के साथ परणाया जाएगा कन्या कहने लेगी कि माता जी मैं अपना प्रण कभी नहीं तोड़ूंगी माता ने चिंतित होकर यह बात राजा को बताई तब महराज ने भी आकर यह समझाया कि मैं अभी देश देशांतर में अपने दूद भेजकर सुयोग्य, रूपवान एवं बड़े से बड़े गुणी राजकुमार के साथ तुम्हारा विवा करूंगा ऐसी बात तुमको कभी नहीं विचारनी चाहिए कन्या ने कहा पिताजी, मैं अपने प्रांट त्याग दूँगी, परंतु दूसरे से विवाहन नहीं करूंगी इतना सुनकर राजा ने क्रोध से कहा यदि तेरे भाग्य में ऐसा ही लिखा है, तो जैसी तेरी इच्छा हों, वैसा ही कर राजा ने तेली को बुला कर कहा कि तेरे घर में जो चौरंगिया है, उसके साथ मैं अपनी कन्या का विवाह करना चाहता हूँ तेली ने कहा कि ये कैसे हो सकता है, कहा आप हमारे राजा और कहा मैं एक नीच तेली परंतु राजा ने कहा कि भाग्य लिखे को कोई नहीं टाल सकता अपने घर जाकर विवाह की तैयारी करो, राजा ने उसी समय तोरण और वंदनबार लगवा कर अपनी राजकुमारी का विवाह चाहरंगिया विक्रमादित्य के साथ कर दिया रात्री को जब विक्रमादित्य और राजकुमारी महल में सोए तो आधी रात के समय शनीदेव ने विक्रमादित्य को स्वपन दिया कि राजा कहो मुझको छोटा बतला कर तुमने कितना दुख उठाया राजा ने शमा मांगी शनीदेव ने प्रसन्न होकर विक्रमादित्य को हाथ पैर दिये तब राजा ने कहा महराज मेरी प्रार्थना सुविकार करें कि जैसा दुख आपने मुझे दिया है ऐसा और किसी को न दें शनीदेव ने कहा कि तुम्हारी प्रार्थना सुविकार है जो मनिश्य मेरी कथा सुनेगा या कहेगा उसको मेरी दशा में भी कभी किसी प्रकार का दुख नहीं होगा और जो नित्य ही मेरा ध्यान करेगा या चीटियों को आटा डालेगा उसके सब मनुरत पूर्ण होंग इतना कहकर शनिदेव अपने धाम को चले गए राजकुमारी की आँख खुली और उसने राजा के हाथ पाउं देखे तो आश्चरी को प्राप्थ हुई उसको देखकर राजा ने अपना समस्त हाल कहा कि मैं उज्जैन का राजा विक्रमादित्य हूँ यह सुनकर राजकुमारी अत्यन्त प्रसन्य हुई प्रातहकाल राजकुमारी से उसकी सखियों ने पूछा तो उसने अपनी पती का समस्त वृतांत कह सुनाया तब सब ने प्रसन्यता प्रकट की और कहा कि इश्वर ने आपकी मनोकामना पूर्ण कर दी जब वो सेठ ने यह सुना तो वह विक्रमादित्य के पास आया और राजा विक्रमादित्य के पैरों पर गिर कर शमा मांगने लगा कि मैंने आप पर चोरी का जूटा दोश लगाया अतहां आप मुझको जो चाहें दंड दे राजा ने कहा मुझपर शनिदेव का कोप था इसी कारण ये सब दुख मुझको प्राप्थ हुआ इसमें तुम्हारा कोई दोश नहीं तुम अपने घर जाकर अपना कारे करो सेट बोला कि मुझे तभी शान्ती होगी जब आप मेरे घर चलकर प्रीती पूर्वक भोजन करेंगे राजा ने कहा जैसी आपकी मर्जी हो वैसा ही करें सेट ने अपने घर जाकर अनेक प्रकार के सुन्दर भोजन बनवाए और राजा विक्रमादित्य को प्रीती भोज दिया जिस समय राजा भोजन कर रहे थे एक अत्यंत आश्चरी की बात सबको दिखाई दी जो खूटी पहले हार निकल गई थी वह अब हार उगल रही है जब भोजन समाप्त हो गया तो सेट ने हाथ चोड़कर बहुत सी मुहरे राजा को भेंट की और कहा कि मेरे श्रीकवर नामक एक कन्या है उसका पाणी ग्रहन आप करें इसके बाद सेट ने अपनी कन्या का विवाहा राजा के साथ कर दिया और बहुत सा दान दहेज आदी दिया इस प्रकार कुछ दिनों तक वहा निवास करने के पश्चात विक्रमादित्य ने शहर के राजा से कहा कि अब मेरी उज्जैन जाने की इच्छा है फिर कुछ दिन के बाद विदा लेकर राजकुमारी, मनभावनी, सेट की कन्या, श्री कमरी तथा दोनों जगह के दहेज में प्राप्त अनेक दास, दासी, रत और पालकियों से जहित विक्रमादित्य उज्जैन की तरफ चले जब शहर के निकट पहुचे और प्रवासियों ने राजा के आने का समबाद सुना, तो समस्थ उज्जैन की प्रजा आगवानी के ले गई, तब बड़ी प्रसन्नता से राजा अपने महल में पधारे, सारे शहर में बड़ा भारी महतसव मनाया गया, और रात्री को दीप म माला की गई, दूसरे दिन राजा ने शहर में यह सूचना कराई, कि शनिष्चर देवता सभी ग्रहों में सर्वू परी है, मैंने उनको छोटा बतलाया, इसी से मुझको यह दुख प्राप्थ हुआ, इस कारण सारे शहर में सदा शनिष्चर की पूजा और कथा होने लगी राजा और प्रजा अनेग प्रकार के सुख भूगती रही, जो कोई शनिष्चर की इस कथा को पढ़ता या सुनता है, शनिदेव की कृपा से सब दुख दूर होते हैं, शनिवार की कथा को ब्रत के दिन अवश्य पढ़ना चाहिए जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी, सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी, सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी शाम अंक वक्त द्रेष्ट चतर भुजाधारी नेलाम बरधार नात गज के असवारी जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी, सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी ख्रीत मुकुट शेश रजित दीपत है लिलारी मुक्तन की माला गले शोबित वलिहारी जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी मोदक में श्ठान पान चड़त है सूपारी लोहा तिल तेल उड़त महिशियत थ्यारी जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी देव दनुज रिशी मुनी सुमिरत नर नारी विश्वनात धरत ध्यान शर्ण है तुम्हारी जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी जै जै श्री शनिदेव भक्तन हितकारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी सूरज के पूत्र प्रभुचाया महतारी प्जय बाड़ स्ग्जय झाल